गड़स के अपर क्या आगा है बोगी आगे तो यह एजूम करना आएगे कि पट्टी दाल रहे हैं देखो पन यह 0.1 मीटर की रहती यह वील्स वखरा जो भी है वह 0.6 मीटर और यह जो बोगी दा रहे हैं पर यह 3.5 मीटर की रहती बस इतना डिफरेंस होता यह ब्रिज LA WOODकोट पर जूब 10 अब यह लोड़ेट में क्या करना है यह पर निच्छ पी इवागेडर पर दो को मालूं कर लिएं मैं लेकन आताप प्लूम करने उसका फार्मला है P wind of bogey into L perfective into height of degrees of d girder that थे मतलणों खब कुर्दिया- các यह-पन अदो फ्रींट अब है तो लिए कने मालूम है यह पूरा मालूम है क्या था है अब अपने को क्या है यह P wind of bogey भी आता अब अगर मालूम कर लिए तो ठीक है किता आ रहा हो 133.77 आ ठीक है नो बड़ अब ये डाइग्राम में जैसा पन ये 2R 2R से 2R मालूम करें bending moment about A लेके same message bending moment about A लेके फिर से 2R मालूम करें 2R into 2 आता फिर ये दो 116.76 into 1.222 same message ठीक है यहाँ पर करें फिर प्लस और एक चीज़ क्या था ये उपर बोगी का भी आएंगा ना इससे पहले unloaded में का था निया आया था अब loaded में आएंगा ना तो बोगी का क्या है यहाँ से लेके पूरा निच्छे तक जाना है अपनो ये distance load into ये perpendicular distance तो perpendicular distance यहाँ तक अपन मालूम करें देखो पन ये height of bogey कितना है 2.45 तो ये load into height of bogey प्लस ये पूरा distance ये 2.44 इसलिए अपन क्या कर रहे है P wind of bogey into उसका height of bogey जो आया था वो plus पूरा total girder का लेना ठीक है ना total यहाँ से ले रहे हैं पन पूरी height यहाँ से लेके इसलिए पूरा परपड़ने को ले डिस्टेंस